आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आरो वाटर फिल्टर में लगी नल खराब हो जाए तो कैसे ठीक करें अगर मालो आप ऐसे जगा पर रहते हैं जहाँ पर आरो की सर्विस नहीं है या फिर बहुत धूर जाना पड़ेगा उस कंडिशन्स में अगर मालो आरो का नल का ये वाला पार्ट जो है तूट जाए या फिर काम नहीं करे तो फिर पानी टंकी से बाहर निकालना मुश्किल हो जाता है या तो फिर ये खराब होने की वज़े से टंकी में पानी रुक ही नहीं रहा है यहां से लिक होकर बह जाता है इस तरीके की कई सारी प्रोब्लम्स न जो नल होता हैyy उसको रिपेयर करसकते हैं बहुत सिंपल सरल तरीके से बताते हैं, किमरे थोड़ा से जूम करते हैं यह देख़े हम आपको नल को दिखाते है डारेक्ट यह नल है तो सबसे पहले देखिए अगर आपकी जो है आरो का water filter का null काम नहीं कर रहा है तो किस तरीके से उसको ठीक कर सकते है इसको उठानी है या तूड गया होगा तो भी कोई कर नहीं है यहाँ से पकड़नी है और इस तरीके से घुमाना है देखे इस तरीके गिस से घुमाने से ये वाला पार्ट बाहर आ जाता है अब जो सारा खेल है यहीं पार्ट का है यह तो खाली एक जगे है पानी जाने के लिए जो भी खेल है इस पार्ट का है खराब हो गई है तो कैसे ठीक करेंगे देखें पहले यहांसे टोपी को खोलना पड़ेगा नल का ओर मरा फ्टींव और थोड़ा साicyork को पकड़ के आपकी दिखेंगी आप यहां से नीचे वाले पाप को पकड़ेंगे और आज और एसे दबाएंगे तो ये ये वाला पार्ट निकल जाता है तो उसके बाद यहाँ पर देखते हैं इसके अंदर सिंपल एक स्प्रिंग लगा होता है ये कई बार ऐसा होता है कि नल के लिख होने की वज़े से जो है ये रिपेर किये तो इसको अब पहले निकाल दता है और यहाँ पर डारेक्ट समझ में आएगे तो कई बार ऐसा होता है पानी लिख होने की वज़े से स्प्रिंग में चले जाती है और स्प्रिंग लोहे की होती है तार की तो पानी जाने के वज़े से ये स्प्रिंग जो है सर जाता है सर घल टूट जाता है जिसके कारण ये अच्छे से नल में फ्रेशर मतलब दाब नहीं बनाती है जिसके कारण नल की नीचे से पाने लिक करने लगता है या फिर तूट जाने की कारण से हम इस तरीके की जो टोपी होता है उसको बंच चालूर नहीं कर सकते हैं तो सिंपल क्या करेंगे मालो आपकी जो घर है या फिर ओपिस है मारकेट से बहुत धूर में है और वहाँ पर नल की ब्योस्ता नहीं हो पा रहे हैं तो किस तरीके से ठिक करेंगे उसके बारे में बताते हैं लेकिन सेम टाइप की मिर जाती है तो उनके पास इस तरीके से स्प्रिंग जो है हैज़े वगरे में जाके उतुघार कर लेनी है और simple spring को वापस ऐसे ही लगानी है जो आप लाएंगे दूसरी वाले उसके बाद ये जो टोपी होता उसका टोपी में इस तरीके से लगाना है ये देखेंगे अब क्या करेंगे इसको ऐसे दबा के रखनी है तो यह अला part उभर गयाएगा उसके बाद देखें ये जो टोपी क्या करना है इस नल में वापत लगा देनी है बस इतनी सी ही काम होती है सिंपल एक स्पिरिंग की स्पिरिंग आपको हाडवेर या फिर बाइक बनाने वाले के पास मिल जाएगा स्पिरिंग लगा कर आरो की नल को ठेक कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी जानकर इच्छी कीजिएगा फिर से लाएंगे नहीं वीडियो